सो गाइस तो यह है नेक्स्ट डे और आज फाइनली मेरा जो प्रॉब्लम था ना वो सॉल्व हो चुका है। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये वाला प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हुआ है। आप देख सकते हो कि मेरा जो UPI pin है वो सेट हो चुका है एकदम प्रॉपरली। नमस्कार दोस्तों, अगर आप आपके phonepe के ऐप से UPI pin को सेट कर रहे हो लेकिन आपका जो UPI pin है वो सेट नहीं हो रहा और आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है unable to set UPI pin, तो आप कैसे इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो, यही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको ऐसा दिखाई दे रहा है ना unable to set UPI pin, तो इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। तो बेसिकली मैं आपको आज के इस वाले वीडियो में वो सारे प्रॉब्लम्स बताने वाला हूँ जिससे कि कुछ इस तरीके का ऑप्शन आपको दिखाई दे सकता है और उन सभी का सॉल्यूशन भी बताऊंगा कि कैसे आप जो है इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो देखो, अब मैं आपको देता हूँ सबसे पहला सॉल्यूशन जिससे कि जो है आप इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो अभी हमारे जो पहला सॉल्यूशन है ना वो क्या है कि देखो, अगर आपको ऐसा दिखाई दे रहा है ना कि unable to set UPI pin, तो आपको क्या करना है, सबसे पहला सॉल्यूशन तो बहुत ही सिंपल सा है कि देखो, अगर आपका फ़ोन में नेट का कनेक्शन नहीं होगा या फिर नेट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगा ना, तो भी आपको ऐसा दिखाई दे सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐसे बैक कर देना है। जैसे आप बैक करोगे तो आपके फ़ोन में सेटिंग्स में चले जाना है। जैसे आप सेटिंग्स में आ जाओगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है और जैसे आप स्क्रॉल करोगे ना तो यहाँ पर आपको एक ऐप्स वाला ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे ऐप्स वाले ऑप्शन पे, तो अब आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है मैनेज ऐप्स पे और जैसे आप मैनेज ऐप्स पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको जो है phonepe का जो ऐप है ना उसे ढूंढ लेना है, या फिर आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सर्च कर देना है phonepe और जैसे आपको phonepe मिल जाएगा तो आपको उसे ओपन कर देना है। एंड ओके, phonepe सर्च। तो अब आप जैसे क्लिक कर दोगे ना phonepe के ऐप पे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी हमारा जो phonepe का ऐप इन्फॉर्मेशन है ना वो ओपन हो चुका है। अब दोस्तों जैसे आपका phonepe का ऐप इन्फॉर्मेशन ओपन हो जाता है ना, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है कि अभी आपको यहाँ पर जो है एक बार ये जो क्लियर डेटा वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है ना, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको क्लियर कैशे का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे क्लियर कैशे का ऑप्शन पे, तो अभी हमारे जो phonepe है ना उसका कैशे क्लियर हो जाएगा और इससे हो सकता है कि अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो तो वो सॉल्व हो जाए और आपका जो UPI pin है ना वो सेट हो जाए। लेकिन दोस्तों आज की इस वाले वीडियो में मैं आपको जो तीसरा और चौथा वाला सॉल्यूशन बताने वाला हूँ ना, उससे तो डेफिनेटली ये वाला जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगा। तो अब मैं आपको देता हूँ दूसरा सॉल्यूशन जिससे कि आप जो है इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो अभी हमारा जो दूसरा सॉल्यूशन है ना वो क्या है कि देखो, जब भी आप यहाँ पर इसे UPI pin को सेट करने की कोशिश कर रहे थे ना, उसके पहले आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा कि आपको आपके एटीएम पिन का जो लास्ट सिक्स डिजिट्स है उन्हें एंटर करना है और आपको जो है आपकी वैलिड अप टू जो डेट होती है ना, जो एक्सपायरी डेट होती है उसे एंटर करना है। तो यहाँ पर एक गड़बड़ ऐसी हो सकती है कि आप में से कुछ लोगों ने जो एक्सपायरी डेट है ना उसकी जगह पे आपने जो है वैलिड फ्रॉम जो अभी जो जब से आपका एटीएम कार्ड स्टार्ट होने वाला है वैलिड फ्रॉम उसे एंटर करके रखा होगा। तो आपको एक बार वो देख लेना कि क्या आपने वैलिड फ्रॉम को जो एंटर नहीं किया ना वैलिड अप टू का। तो आपको ये चेक कर लेना कि आपने वैलिड आपको यहाँ पर वैलिड अप को अप टू वाला ही लिखना है। एंड हाँ, जो सिक्स डिजिट है उन्हें भी आपको एकदम प्रॉपरली लिखना है, वो भी अगर आपने प्रॉपरली नहीं लिखे होगे तो भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। तो अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ तीसरा सॉल्यूशन जिससे कि जो है आप इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो अभी हमारा जो तीसरा सॉल्यूशन है ना वो क्या है कि देखो ऐसा हो सकता है कि जब आप यहाँ पर set UPI set UPI pin set कर रहे होगे ना, उससे पहले पहले आपने जो है एटीएम कार्ड लिया होगा, नया नया एटीएम कार्ड होगा आपका, तो आपने एटीएम कार्ड का जो पिन है उसे सेट नहीं किया होगा। तो आपको क्या करना है कि एटीएम कार्ड का जो पिन है ना वो एटीएम मशीन में जाना है और वहाँ पर जाकर के आपको एटीएम कार्ड का जो पिन है उसे सेट कर देना है। तो बहुत से लोग इसे सेट नहीं करते तो भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। तो अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ फोर्थ सॉल्यूशन जिससे कि ये जो वाला जो प्रॉब्लम है ना ये डेफिनेटली सॉल्व हो जाने वाला है। तो देखो फोर्थ सॉल्यूशन बताने से पहले अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो और वीडियो पूरा देखने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाता है तो बस कमेंट में इतना लिख देना इट वर्क्स और वीडियो को लाइक कर देना। ओके, तो देखो अभी हमारा जो फोर्थ वाला सॉल्यूशन है ना वो क्या है। तो अब हमारा जो फोर्थ सॉल्यूशन है ना वो क्या है कि देखो अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है ना कि unable to set UPI pin, तो हो सकता है कि ये वाला जो प्रॉब्लम है ये आपके साइड से ना हो और जो बैंक है ना बैंक के साइड से हो सकता है ऐसा प्रॉब्लम। तो अगर बैंक के साइड से कोई एरर आ रहा होगा तो भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, कोई इश्यू हो सकता है तो भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। तो अब इसका सॉल्यूशन क्या है कि देखो आपको क्या करना है, ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप बैंक की जो जिस भी ब्रांच में आपने अकाउंट खोल के रखा है उस ब्रांच में आप जा सकते हो और उन्हें पूछ सकते हो कि मुझ मेरा ऐसा प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। तो हो सकता है कि वो जो है ना अगर आपने केवाईसी ना की हो तो भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है। तो वो, वो लोग आपको डायरेक्टली केवाईसी का फॉर्म दे देंगे और आपको जो केवाईसी का फॉर्म है ना उसे भर देना है और उसके बाद में ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस तो ये है नेक्स्ट डे और आज फाइनली मेरा जो प्रॉब्लम था ना वो सॉल्व हो चुका है। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि ये वाला प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हुआ। तो देखो अगर आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है ना तो अगर आपको इसे सॉल्व करना है बहुत ही सिंपल है। मैंने अभी क्या किया है कि कल जो है ना, कल से मैं दो तीन दिन से ये जो प्रॉब्लम है ना ये रात में कर रहा था कि मैं जो है रात में UPI pin सेट करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन आज मैंने क्या किया है कि चार बजे ही UPI pin को सेट कर दिया। और चार बजे क्या होता है कि बैंक ऑन होती है, तो बैंक के अगर आप वर्किंग आवर्स में ये काम करोगे ना तो ये हो जाएगा, ऐसा मेरा मानना है। तो आप ऐसा चेक करके देखना कि वो काम करता है या फिर नहीं। मेरा तो काम हो चुका है, मेरा जो है UPI pin भी सेट हो चुका है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो कि मेरा जो UPI pin है वो सेट हो चुका है एकदम प्रॉपरली। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.